Hello friend, graphic teaching art में आपका स्वागत है। आज मैं photoshop में कुछ इफ़ेक्ट आपको बना के दिखा रहा हूँ। तो सबसे पहले कंट्रोल एन एक न्यू सीट लेता हूँ और यहाँ जाके मैंने फ़ोटो का साइज़ शो किया पाँच सात का, ओके करता हूँ। आप कोई भी साइज़ शो कर सकते हैं, ले सकते हैं। तो मैं दिखा रहा हूँ आपको, जैसे कि हम एनिमेशन करते हुए कोई नेक्स्ट करते हुए कोई इफ़ेक्ट आए कि जैसे पिज़्ज़ा बर्गर इस तरीके से, तो इसमें मैं कोई चिड़िया वाला इफ़ेक्ट शो करता हूँ। तो जैसे मैंने सबसे पहले इसमें कोई भी कलर फिल किया, एक न्यू लेयर्स लेता हूँ। ये मेरा इफ़ेक्ट है कि मुझे बैकग्राउंड किस स्टाइल में देना है। आप बैकग्राउंड का कोई भी स्टाइल शो कर सकते हैं, रख सकते हैं। तो जैसे मैंने इस तरीके से कोई सिलेक्शन लिया, एक न्यू लेयर्स ली, इसमें कोई कलर फिल करता हूँ, इसमें कोई गाढ़ा कलर दिया मैंने और ये गाढ़ा कलर शो कर दिया। अब इसके बाद कंट्रोल डी सिलेक्शन हटाता हूँ, एफ एक्स लेयर स्टाइल में जाता हूँ, यहाँ ड्रॉप शैडो पे क्लिक करता हूँ और यहाँ जाके कोई भी शैडो शो कर देता हूँ, जो भी आपको देनी है आप दे सकते हैं इस तरीके से। तो मैं यहाँ कोई भी शैडो शो करता हूँ इस तरीके से, कोई भी शैडो स्लेटी कलर जो भी आपको देना है, आप इसी का कोई गाढ़ा कलर भी शो कर सकते हैं, दे सकते हैं। तो अगर आपको इस तरीके से सार कोई इफेक्ट सीखना है, पूरा का पूरा सॉफ्टवेयर सीखना है, तो आप मेरी website graphicteachingart dot com पे जाकर पूरा का पूरा कोर्स सीख सकते हैं और हम इसमें आपको सर्टिफिकेट भी इशू करेंगे आपका। आप ऑनलाइन क्लास शो कर सकते हैं, ले सकते हैं। अगर ये चैनल आपको अच्छा लगता है या आपको कोर्स अच्छा लगता है तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं, बता सकते हैं। तो इसके बाद हम क्या करते हैं, जैसे मैंने इस सिलेक्शन को साइज़ को छोटा बड़ा किया और यहाँ एडिट में जाके स्ट्रोक और यहाँ जाके इसका जो साइज़ है ये मैं बढ़ा देता हूँ। जैसे मैंने किया एट, तो ये इस तरीके से इसका जो स्ट्रोक है बढ़ के आ रहा है। तो मुझे थोड़ा सा और साइज़ मोटा चाहिए, तो मैंने क्या किया है, इसकी जो विड्थ है वो किया ट्वेंटी, ओके करता हूँ तो इसका साइज़ बढ़ गया है इस तरीके से। कंट्रोल डी सिलेक्शन हटाने के लिए। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, जैसे मैंने एक न्यू टैक्स लेता हूँ, तो जब टैक्स लूँगा तो न्यू लेयर्स ऑटोमेटिक बन जाएगी। यहाँ मैं फ़िलहाल अभी कोई मैंने टैक्स ले रखा था, वो कॉपी कर रखा था, वो पेस्ट कर किया मैंने। और जैसे जो बी है इसको बड़ा करता हूँ इस तरीके से। हम चाहें तो इसका जो टैक्स का जो स्टाइल है वो कुछ अलग दे सकते हैं या इनके बीच में कोई भी गैप शो कर सकते हैं, दे सकते हैं। तो जैसे मैंने किया यहाँ जाके इसका जो साइज़ का जो गैप है वो थोड़ा सा अच्छा भी लगे, फिफ्टी कर देता हूँ। अब यहाँ इसका जो साइज़ है थोड़ा सा बड़ा करता हूँ, जैसे छत्तीस कर दिया, जो थोड़ा सा दिखाई दे, अच्छा लगे, तो इसे मैं सेंटर में कर देता हूँ इस तरीके से। अब हम क्या करते हैं, जैसे मैंने किया यहाँ जाके control O open, control O open करने के बाद ये डेस्कटॉप पे मैंने कुछ इमेज शो कर रखी हैं, ये लेके आता हूँ। ये पीएनजी इमेज है, तो पेन टूल से काट के हम पीएनजी बना सकते हैं। जैसे मैंने इसको किया सिलेक्ट, मैंने किया पेस्ट, इस तरीके से इसका साइज़ छोटा करता हूँ, कंट्रोल टी, कंट्रोल टी करता हूँ, इसका साइज़ छोटा कर देता हूँ, इसको यहाँ रख देता हूँ। ये मेरी इच्छा है कि मैं एक एक एंगल पे रखना चाहता हूँ या सेंटर में रखना चाहता हूँ। एक ही सीन पे मुझे कितनी इमेज चाहिए वो दिखा सकते हैं आप। इसकी आई बंद करता हूँ, हाइड करता हूँ। अब दूसरी सीट पे जाता हूँ, यहाँ सिलेक्ट करता हूँ, कंट्रोल दबा के सिलेक्ट करेंगे तो वो एरिया सिलेक्ट हो जाएगा। तो इसको कॉपी करके मैं यहाँ पेस्ट करके लेकर आया हूँ इस तरीके से। अब इसमें हल्का सा देखा जाए तो ऊपर की तरफ एक बिंदी टाइप की दिखाई दे रही है और फिलहाल मैंने सिलेक्शन लेके इसमें फ़ायदा शो किया। ये थोड़ा सा जो इसकी डंडी है, ये जो लकड़ी है जिस पे बैठी है, थोड़ा सा स्मूथ होता हुआ है नीचे से। तो इस तरह का कोई भी इफेक्ट हम शो कर सकते हैं, दे सकते हैं। इसकी भी आई बंद करता हूँ मैं। अब मैंने इसको भी इमेज को क्लोज़ किया, दूसरी इमेज लेता हूँ तो सिलेक्ट कंट्रोल सी कॉपी और यहाँ जाके पेस्ट। इस तरीके से जितनी भी इमेज है इस तरीके से मैं लेके आऊँगा। तो अगर आप इसको पूरे के पूरे सॉफ्टवेयर को सीखना चाहते हैं तो उसमें आप मेरी graphic teaching art dot com website पे जाके सीख सकते हैं। इसमें हम आपको सर्टिफिकेट इशू करेंगे। उसमें हमने जैसे graphic designing, fashion designing, DTP, other काफ़ी कोर्स मतलब दे, दे रखे हैं। आप वहाँ सीखना चाहें तो सीख सकते हैं। मेरी हिंदी लैंग्वेज होगी जिसमें मैं आपको जिस तरीके से मैं यहाँ समझा रहा हूँ इस तरीके से ही मैं आपको वहाँ बताऊँगा आपका। तो अगर आप करना चाहें या अपने दोस्तों को बताना चाहें तो बता सकते हैं, शेयर कर सकते हैं आप इस तरीके से। तो जैसे मैंने इसको सिलेक्ट किया, कंट्रोल सी कॉपी करता हूँ, मैंने किया पेस्ट, मैं कंट्रोल टी करता हूँ, इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा करता हूँ इस तरीके से और साइज़ छोटा किया। तो जब आप साइज़ को छोटा बड़ा करते हैं तो थोड़ा सा ब्लर टाइप की दिखाई देती है, तो फटती नहीं है। जैसे ये मैंने यहाँ शो कर दिया। अब मैं इसमें एक इफेक्ट और करके दिखा रहा हूँ आपका। होल्ड दबा के मैंने कॉपी ली इस तरीके से, एडिट में गया, इसको आमने सामने शो करूँगा तो इस तरीके से आमने सामने हो जाएगा। और मैं कंट्रोल टी करके इसका साइज़ थोड़ा छोटा करता हूँ तो इस तरीके से इफेक्ट आपका शो कर देता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, ये जो दो लेयर्स हैं मेरी, इन दोनों को अभी फ़िलहाल जैसे आई बंद कर रहा हूँ, इन दोनों को सिलेक्ट करता हूँ। मैंने किया कंट्रोल ई मर्ज, तो ये एक ही लेयर्स शो हो जाएगी इस तरीके से। तो ये अलग अलग लेयर्स हैं। अब मैं चाहूँ तो इसको भी शो कर सकता हूँ या इसको सेंटर में ले सकता हूँ। तो ये आपका इफेक्ट है कि आपको किस तरह का डिज़ाइन बनाना है। अब मैं यहाँ टाइमलाइन पे जाता हूँ, इसकी भी आई फ़िलहाल बंद करता हूँ और जो सबसे पहली वाली लेयर थ्री वाली जो थी उसको आई खोलता हूँ आपका। तो विंडो में जाके टाइमलाइन पे क्लिक किया, ये टाइमलाइन आ गई आपकी। तो मैं इसमें दिखा रहा हूँ कि जैसे पहला इफ़ेक्ट आए, दूसरा इफ़ेक्ट आए, तो इस तरीके से आप कोई भी आ, मतलब इमेज शो कर सकते हैं, जैसे किसी बर्गर का या किसी भी फिल्म स्टार का, जो भी आप अगर चाहें तो टैक्स भी शो कर सकते हैं। तो ये करके दिखा रहा हूँ मैं कि जैसे मैंने यहाँ शो किया इस तरीके से, आप जैसे दूसरी वाली पिक्चर मेरी यहाँ शो हो जाए, इसके बाद दूसरी वाली पिक्चर चले मेरी।
तो जब मैं यहाँ आता हूँ तो ये यहाँ कुछ नहीं है, तो मैं इसकी आई बंद करके ये खोलता हूँ। तो अब ये जैसे यहाँ तक शो करेगा आपका। तो अब जैसे इसका भी थोड़ा सा साइज़ छोटा, इसको हम साइज़ को कम ज़्यादा कर सकते हैं, ये हमारी इच्छा है। तो जैसे इसको मैंने यहाँ शो किया और इसको यहाँ शो किया कि इतना, इसके बाद वो वाली इफेक्ट है इमेज, और जैसे मैं करके दिखा रहा हूँ आपका। इसके बाद ये है आपका। अब इसके बाद तो ये दोनों चीज़ शो करेगा इस तरीके से। तो ऐसी गलती नहीं करनी हमें। तो जब वो लास्ट पॉइंट पे आएंगे जब भी हमें वो वाली लेयर्स को आई को खोलना पड़ेगा, नहीं तो दोनों इमेज शो करेगा इस तरीके से। तो ऐसा नहीं करना। तो इसकी आई बंद करता हूँ फ़िलहाल में। अब आप तो जैसे इस तरीके से पहला, ये दूसरा, तो यहाँ जाके इसकी आई खोलूँगा तो जब ये इस तरह का इफेक्ट आएगा। ऐसी ये तीसरा पॉइंट। तो अगर आपने Fashion Designing में कोई ड्रेस बना रखी है तो वहाँ आप इस तरीके से भी ड्रेस एक एक करके दिखा सकते हैं। तो वो आपका इफ़ेक्ट है कि आप किस तरीके से इसको दिखाना चाहें दिखा सकते हैं। अब मैं सबसे ऊपर गया, इस तरीके से इफ़ेक्ट आता है। अब इसमें थोड़ा सा स्पेस कम रह गया आपका। अगर हम चाहें तो इसको स्पेस को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो यहाँ से जैसे मैंने स्पेस बढ़ा दिया इस तरीके से, तो जब मैं इसमें लेके जाता हूँ तो मेरे बैकग्राउंड, मेरा टैक्स शो नहीं कर रहा इस तरीके से। तो हम क्या करते हैं कि ये सारी चीज़ सारी चीज़ शो करे दिखाई दे, तो मैं क्या करता हूँ इसको यहाँ नीचे की तरफ लेके आता हूँ यहाँ इस जगह। तो ये इस तरीके से इसको मैंने यहाँ तक ओपन करा, ये टैक्स, पीछे का बैकग्राउंड, इस तरीके से ये तीन लेयर्स की इसमें दिखाई दे। तो जब मैं इसको प्ले करता हूँ तो ये इस तरीके से दिखाई देगा। ये पहला, ये दूसरी शेप, ये तीसरी शेप, इस तरीके से। आप यहाँ टैक्स में नाम भी चेंज कर सकते हैं इसमें इस तरीके से। ऐसी कोई वीडियो आप बना सकते हैं शादी की इस तरीके से। अब मैं इसको सेव करता हूँ तो मैंने किया जैसे एक्सपोर्ट में जाके रेंडर मैं सेव करता हूँ यहाँ। तो आप यहाँ इसमें जिफ इमेज भी बना सकते हैं, वीडियो भी बना सकते हैं। अगर आपको साउंड देना है तो आप फिल्मोरा यूज़ कर सकते हैं। फिल्मोरा Video Editing के लिए बेस्ट सॉफ्टवेयर है, जल्दी आप सीख जाते हैं उसको। तो जैसे मैंने यहाँ इसको किया इस तरीके से सिलेक्ट अडोब मीडिया पे, अब इस तरीके से सेव हो गया। अब मैं डेस्कटॉप पे आपको दिखा रहा हूँ आपका कि जैसे मैं इसको प्ले करूँगा तो ये इस तरीके से एक एक करके मतलब वो इफ़ेक्ट आएगा आपका। ऐसे ही आप कोई भी डिज़ाइन का इफ़ेक्ट शो कर सकते हैं, बना के दिखा सकते हैं इस तरीके से। अलग-अलग नाम, अलग-अलग इमेज इस तरीके से शो कर सकते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। धन्यवाद।